दीन दुखी और अपाहीज बच्चों के साहेतार फिल्म कलाकारों का मनो रंजन कार्येक्रम हमोश ये आत्मान है जमीन थोली जो तुम लोग जानवारों के तरह लड़ रहे हो देखो अगर मस्ती करोगे तो मैं तुम्हें भगवान के हवाले कर दूँगा आज कैलाश में ये कैसी भीड़ है ये कौन है ये कौन है जो बे सहारा है तुम अकेले हो मगर ये पूरे ग्यारा है बोलो बोलो साथी नहीं बराती नहीं जी पुजारी नहीं भीकारी ना तारे तारे नहीं मेरे दुलारे हैं मेरे चुन्नों को मेरे मुन्नों को किसी की नजर ना लगे चश्मे बदू किसी की नजर ना लगे चश्मे बदू अरे मुन्नों की अम्मा ये तो बता तेरी फुटबॉल टीम का नाम क्या है मुन्नों की अम्मा ये तो बता तेरी फुटबॉल टीम का नाम क्या है बोलना चुरू सब के नाम प्रभू ये अरे आपड़ो ना बीच में से जनवरी फरवरी मार्च अपरल मैं जून जुलाई अगर सितमबर अक्तूबर नवंबर गोद में और दिसमबर पेट में अरे तुम्हारे एक परिवार में इतने सारे बच्चे क्या करूं भगवार क्या करूं ये सब तो आपी की देन है क्या करूं खाली खाली था ये घर मेरा भर गया इसमें तेरा तेरा अम्मा ठिक रोटी दे बाबा लंगोटी दे अम्मा ठिक रोटी दे बाबा लंगोटी दे इक तारा भोले तुन तुन ओशंकर भोले सुन सुन काट लगते हैं ये वूल हमसे हो गई कैसी भूल फिर इसके बाद YOURов इक तारा भोले तुन तुन ओशंकर भोले सुन सुन जोत से जोत जगाते रहे हर हर रोज दिवाली मनाते रहे कैसे दिवान थी अपने घर में ही आग लगाते रहे रोज दिवाली मनाते रहे रूप तेरा मसता ना फास मेरे ना आना भूल कोई फिर से ना खिल जाए तेरा रूप तेरा मस्ता ना पास मेरे ना आना भूल कोई फिर से ना खिल जाए प्रभू प्रभू इस बर्ति हुई आबादी की मुसीबत से हम लोग कैसे बचे आप ब्रह्मा जी से कहिए ना कुछ दुनों के लिए बच्चों की पैदाएश बन कर दे ये कैश्य हो सकता है भग तो फिर एक काम कर गये प्रभू वो क्या प्रभू इससे आबादी भी कम हो जाएगी बच्चा बजाए नौ महिने के अठारा महिने में पैदा हो क्यों रोती है अठारा महिने अरे हम और तो का हाल क्या होगा ये बोच तो मर्ग क्यों नहीं लेते हैं नको नको ये दरद मेरों को नको प्रभू आप है को बता है देखो भग ब्रह्मदेव की स्ष्टि को बदलने के कोई आवशक्ता नहीं क्या प्राप्त क्यूंकि उन्होंने पहले ही मनुष को अनंत शक्ति का वर्दान दिया है यदि मनुष्य सोच समझ कर अपना जीवन बिताने का प्रैट न करे तो उसे सुख और शांती अवश्य प्राप्त होगी प्राप्त प्रभू मैं कुछ समझा नहीं नहीं समझे पालक अच्छा अब तुम्हां भी समझ आओगे सोहम ये देखो इस आदर्श परिवार को देखो अरे सिर्फ दो बच्चे ये कैसे है ये लीधिये परिवार नियोजन परिवार नियोजन जा हो प्रभू ये तुम खुद भी समझ लो और सब को समझाओ अपनी चादर देखके तुम पाओं फैलाओ जाओ भक्त जाओ जाओ भक्त जाओ ए भाई दर देखके चलो देखो तुम करो शादी भी पैदा करो तुम बच्चे भी कम हो तो लगे अच्चे भी ए भाई दर देखके चलो देखो तुम करो शादी भी पैदा करो तुम बच्चे भी कम हो तो लगे अच्चे भी ए भाई